आप आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि आप सभी लोगों का रिजल्ट जो है deled entrance exam का आ चुका है और अब आप लोग जो है कटअप के ऊपर जो है बहुत ज्यादा कमेंट और कॉल आ रहे हैं। ऑलरेडी हमने जो है आपके कटअप के ऊपर बात किया था, लेकिन मैं आपको बता दूं पिछले दो दिनों से हम जो है आपके कटअप के ऊपर जो है एनालिसिस कर रहे हैं ताकि आपको सही तरीके से जो आपका सच्चाई है वो मैं आपको बता दूं। बाकी ऑलरेडी हमने जो है बहुत सारे बच्चों का जो है मार्कशीट आपके सामने जो है शेयर किया है, जहां पर आपने देखा होगा कि सत्तर प्लस वाले बच्चे जो है अधिकांश बच्चे हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी की बात कर ले। अभी मैं आपको जो बताने वाला हूं कटअप के ऊपर, इस वीडियो के माध्यम से आपके सारे डाउट जो है क्लियर हो जाएंगे और कितना नंबर तक रहेगा तो मुझे सरकारी कॉलेज मिलेगा, ये सारे सवाल आपका जो है क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जैसे कि आप सभी लोग जान रहे हैं कि आपका जो deled होता है बिहार में, ये आपका दो इयर्स का कोर्स होता है, टू इयर्स का आपका कोर्स होता है, जिसके लिए आपका एंट्रेंस हुआ था। और अगर हम बात कर ले टोटल सीट की बात कर ले, सारी बातें आपको बताऊंगा, आप लोग ध्यानपूर्वक समझिएगा ताकि आपको दिक्कत नहीं होगा। तो टोटल सीट आपका जो है तीस हजार सात सौ है, समझ गए, यानी कि तीस हजार जो है आपका सात सौ के आसपास जो है सीट है, जिसमें अगर हम बात कर ले गवर्नमेंट कॉलेज की तो ये आपका जो है नौ हजार एक सौ सीट है और आपका जो है इक्कीस हजार छह सौ सीट आपका जो है ये प्राइवेट में है, ये आपका जो है प्राइवेट में है। अब आप बोलिएगा कि सर जो आपका बोल रहे हैं यहाँ पर कि नौ हजार एक सौ सीट जो है गवर्नमेंट कॉलेज में है, तो क्या ये बढ़ेगा कि घटेगा? तो मैं आपको बता दूं इसमें जो है बढ़ता भी है, देखिएगा बढ़ता भी है, बढ़ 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 भी सकता है, घटेगा तो नहीं लेकिन बढ़ सकता है। यानी कहने का मतलब है कि इक्यानवे सौ प्लस, लेकिन इसके पहले जो आपका प्रीवियस साल में था वो आपका इक्यानवे सौ था, कितना था? इक्यानवे सौ था, तो यही लेकर चलेंगे। अब इस इक्यानवे सौ की अगर हम बात कर ले तो इस इक्यानवे सौ में भी जो है बाहर, इसमें भी क्या है कि आपका कैटेगरी वाइज है, इसमें भी आपका जो है कैटेगरी वाइज है, यानी किस कैटेगरी को कितना है, जनरल को कितना है, ओ बी सी को कितना है, सभी चीजें जो है ऑलरेडी हमने आपको बता दिया है। तो कटअप यानी देखा जाए तो आपका कटअप इस बार थोड़ी हाई जाएगी, क्योंकि मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो ये आपका एक सौ बीस नंबर का एग्जाम था इसमें आपका जो है निगेटिव नहीं था, इसमें आपका निगेटिव जो है नहीं था और कंपटीशन वाले बच्चे ने बैठकर जो है इसका कटअप को जो है बढ़ा दिया है, यानी कि बहुत ज्यादा बच्चे जो है सत्तर प्लस स्कोर किए हैं, तो कटअप जो है ज्यादा जाने की जो है अनुमानित है। यानी कहने का मतलब है कि आपका जो फर्स्ट लिस्ट के बच्चे का जो जारी होगा रिजल्ट उसके ऊपर बात करेंगे, सेकंड में कितना जाएगा, थर्ड में कितना जाएगा, स्पॉट राउंड में तो गवर्नमेंट भूल जाइए। अब आप हमसे पूछेगा कि सर जो आप बोल रहे हैं कि नौ हजार एक सौ सीट जो है तो क्या ये बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, तो मैं आपको बता दूं कि ज्यादातर ज्यादा जो है आपका सरकारी कॉलेज में जो है दस से लेकर आपके ग्यारह हजार सीट रहते हैं, इससे ज्यादा नहीं बढ़ेगा।
यानी कहने का मतलब है ये तो आपका प्रीवियस ईयर का है, लेकिन अगर बढ़ना भी होगा तो एक से दो हजार आपका सीट जो है बढ़ सकता है, नहीं तो आपका वही रहेगा। बाकी प्राइवेट है तो आपका यही रहेगा। हम जो है मेन मुद्दे के ऊपर बात करेंगे कि कटअप कितना जाएगा, समझ गए। तो उससे पहले आप एक और बात समझ लीजिए कि जो आप काउंसलिंग कीजिएगा, जो आप काउंसलिंग कीजिएगा तो इसके कितने जो है राउंड निकलते हैं। तो आपका राउंड नंबर वन, हम सारी बातें समझेंगे, राउंड नंबर वन और आपका round number two, round number two और आपका जो है राउंड नंबर जो है आपका थ्री, ये तीन राउंड जो है आपका निकलता है। काउंसलिंग की बात कर ले तो ये आपका तीन राउंड जो है काउंसलिंग का निकलता है। उसके बाद आपका लास्ट जो होता है, आपका जो लास्ट एडमिशन प्रक्रिया होती है आपका, वो आपका स्पॉट राउंड होता है। वो आपका क्या होता है, स्पॉट राउंड होता है। तो अब आप पूछिएगा कि सर कितने राउंड तक जो है हमें सरकारी कॉलेज मिल सकता है, तो मैं आपको बता दूं, पहला राउंड तो क्लियर है कि गवर्नमेंट कॉलेज ही मिलता है अधिकांश बच्चों को। दूसरा राउंड जो होता है इसमें भी बचा खुचा मिलता है, और तीसरा राउंड में भी जो है बच्चों को मिलता है। यानी कहने का मतलब है कि जो आपका फर्स्ट राउंड होता है इसमें जो है अस्सी परसेंट जो है सीट जो है बढ़ जाते हैं आपके गवर्नमेंट कॉलेज का। बचा आपका राउंड टू में, तो इसमें भी जो है पंद्रह परसेंट बच जाते, पंद्रह परसेंट जो होता है आपका सीट जो है बढ़ जाता है। कहने का मतलब है कि आप देखिएगा, समझिएगा मेरी बात को, ये आपका पंद्रह परसेंट जो है सीट जो है बढ़ जाता है, बचा पांच परसेंट, तो ये आपका थर्ड राउंड में जो है पांच परसेंट सीट जो है गवर्नमेंट कॉलेज का बढ़ जाता है। और जो ये आपका स्पॉट राउंड होता है इसमें जो है इक्का दुक्का बोल सकते हैं, इक्का दुक्का जो है बचा हुआ रहता है उसी का होता है स्पॉट में, अन्यथा आपको प्राइवेट में होता है। समझ गए? तो यहां तक क्लियर है। अब हम जो है आपको कटअप के ऊपर ले चलते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि जो आपका कटअप निकलेगा वो मैं आप सभी लोगों को फर्स्ट राउंड का बताने वाला हूं। फर्स्ट राउंड का बताने वाला हूं कि आपका फर्स्ट राउंड में कटअप कितना जाएगा, सेकंड राउंड में कितना जाएगा, सेकंड राउंड में, और आपका जो है थर्ड राउंड में कितना जाएगा। समझ गए? तो सबसे पहले हम कटअप के ऊपर ही ले चलते हैं कि फर्स्ट राउंड में कितना जाएगा, सेकंड राउंड में कितना जाएगा। अब यहाँ देखिएगा, आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगा, ये देख सकते हैं deled entrance कटअप की बात करें और सेफ स्कोर की हम बात कर रहे हैं, तो जिन बच्चों का अगर पचहत्तर प्लस है, जिन बच्चों का पचहत्तर प्लस स्कोर है, उनका फर्स्ट राउंड में ही जो है नाम आ जाएगा। समझ गए? उनका फर्स्ट राउंड में ही नाम आ जाएगा, चाहे वो कोई भी कैटेगरी का हो, कोई भी जाति का हो, समझ गए, कोई भी जाति का हो, उनका जो है अगर पचहत्तर परसेंट से मतलब पचहत्तर नंबर से ऊपर है, पचहत्तर नंबर भी है, तो उनका जो है फर्स्ट राउंड में जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। क्लियर है? अब आप बोलिएगा सर कैटेगरी वाइज बताइए, वो भी बताएंगे, आप टेंशन नहीं लीजिए। पहले मेरी बातों को समझिए, एक एक टर्म को बताएंगे, पूरा एक्सपेरिमेंट करके मैंने लाया है, ऐसे नहीं मैं आकर बोल रहा हूँ। दो दिनों से मैं आप सभी लोगों के नंबर क्यों चढ़ा रहा था यूट्यूब पर, मैं आप लोगों को देखे होंगे शॉर्ट में बहुत सारे बच्चों का नंबर चढ़ाया गया है, नब्बे नंबर, निन्यानवे नंबर, एक सौ दो नंबर, एक सौ पांच नंबर, सत्तर, पचहत्तर, अस्सी, अठासी, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, समझ गए, समझिएगा। तो जिन बच्चों का फर्स्ट लिस्ट की बात करेंगे तो अगर आपका जो है पचहत्तर प्लस स्कोर है तो समझिए कि आपका हो जाएगा, और जिन बच्चों का सत्तर प्लस भी है उनका भी चांस बनता है, समझ गए। यानी कि यहां भी सत्तर प्लस भी आप है ना तो समझिएगा कि आपका चांस बनेगा, यानी पचहत्तर वाले को तो कंफर्म है कि मिल जाएगा, लेकिन सत्तर वाले को भी जो है चांस बनेगा, सत्तर वाले को भी फर्स्ट राउंड में मिल सकता है, समझ गए। और दूसरे राउंड की हम बात करेंगे तो दूसरा राउंड जो आपका निकलेगा उसमें अगर सत्तर प्लस वाले बच्चे हैं ना वो भी फिक्स रहिए कि आपका जो है मिल जाएगा, समझ गए। और तीसरा जो राउंड होगा ये आपका जो होगा पैंसठ प्लस, समझ गए। तो कहने का मतलब है मेरा ये बताने का जो मोटिव था वह यह था कि जिन बच्चों का पैंसठ नंबर से ऊपर है, समझिएगा, जिन बच्चों का पैंसठ नंबर से ऊपर है, समझ गए, ऊपर है, तो उन बच्चों को जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस है। अब मैं ये नहीं बोल सकता हूं कि पैंसठ नंबर पर आपको मिल ही जाएगा, क्योंकि इस बार बच्चे ने कटअप बढ़ाया है, इस बार बच्चे ने बहुत ज्यादा नंबर लाया है, समझ गए। तो कहने का मतलब है कि अगर आप जो है पैंसठ प्लस स्कोर है तो आप जो है सेफ जोन में है, यानी कि आपको मिल सकता है। और जो पचहत्तर है, सत्तर प्लस है, उनका पूरा पूरा चांस बनता है, समझ गए। अब बोलेगा सर कैटेगरी वाइज बता दीजिए, सारे बताएंगे, आर्ट्स का कितना जाएगा, उर्दू का कितना जाएगा, हर एक चीज को बताएंगे, समझ गए। चलिए अब आपको कैटेगरी वाइज ही बता देते हैं ताकि आपको ध्यान हो और आपको दिक्कत नहीं होगा। यहां ध्यान दीजिएगा। चलिए यहां पर आपको नजर पड़ रहा होगा, यहां पर आपको नजर पड़ रहा होगा, देखिएगा deled cut off की हम बात कर रहे हैं, फर्स्ट लिस्ट की बात कर रहे हैं। यहां ध्यान दीजिएगा, ये आपका लिस्ट नजर देख लीजिएगा, ये आपका यहाँ पर फर्स्ट लिस्ट की बात कर रहे हैं। और मैंने यहाँ पर आपको बताया है कि साइंस का कितना जाएगा, आपका आर्ट्स का कितना जाएगा और आपका उर्दू का कितना जाएगा। जैसे कि ऑलरेडी आप जानते हैं जो आपका कटअप निकलता है ना, जो आपका कटअप जो निकलता है deled का, वो तीन टर्म में निकलता है। आपका एक आर्ट्स का निकलता है, एक आपका जो है उर्दू का निकलेगा और एक आपका जो है साइंस का निकलेगा, साथ ही साथ जो है आपका पीएच स्टूडेंट को निकलेगा आरक्षण वाला। तो देखिएगा सबसे ज्यादा जो होता है इसका होता है, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा इसका होता है। उसके बाद जो है मध्य मध्य मतलब कि मध्य में इसका होता है, मध्य में इसका होता है, और कम में जो होता है इसको बोल सकते हैं क्या, इसको भी मध्य बोलिए, ये भी आपका मध्य में ही कटअप निकलता है, इसका भी मध्य में होता है। और सबसे कम जो होता है आपका फिजिकल डिसेबल वाले स्टूडेंट का निकलता है। तो जो बच्चे साइंस से बिलोंग करते हैं, जो बच्चे जो है साइंस से बिलोंग करते हैं उनका कटअप ज्यादा जाएगा। जो बच्चे आर्ट्स से बिलोंग करते हैं उनका कटअप जो है साइंस में जो है पांच नंबर का अंतर देखने को मिलता है। उर्दू वाले बच्चे आरक्षण श्रेणी में आते हैं तो इनमें भी जो है पांच से लेकर आठ नंबर के बीच जो है फर्क देखने को मिलता है। फिजिकल डिसेबल वाले बच्चे का जो है दस नंबर तक का जो है फर्क देखने को मिलता है। मान ले कि अगर साइंस वाले का अस्सी पर हो गया तो फिजिकल वाले स्टूडेंट का जो है साठ पर भी हो जाएगा, सत्तर पर भी हो जाएगा। उर्दू वाले बच्चे का जो है पैंसठ पर ही हो जाएगा, ये मध्य वाले बच्चों का जो है सत्तर पर हो जाएगा, समझ गए। ये इस तरह जो है आपको फर्क देखने को मिलेगा। तो ऑलरेडी हमने बता दिया है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, हम बात कर रहे हैं आपके कैटेगरी वाइज। तो सबसे पहले देखिएगा तीनों टर्म है, यहाँ पर आपका साइंस भी है, फिर यहाँ पर आपका आर्ट्स है, फिर यहाँ पर आपका उर्दू है। और हमने जो है पीएच वाले स्टूडेंट, जो आपका फिजिकल डिसेबल वाले स्टूडेंट होते हैं, उनका मैंने नहीं लिया है क्योंकि उनका भी जो है आपका अप्रोक्स यही रहेगा, उसमें एक दो नंबर कम ही रहता है, समझ गए, उनका आरक्षण होता है।
अगला यहाँ पर देखिएगा, पहले हम जनरल की बात करेंगे तो जनरल वाले बच्चों का मैं बात कर लूं तो देखिए अगर अगर आप साइंस से हैं और फर्स्ट लिस्ट की हम बात कर रहे हैं, बाकी हमने आपको बता दिया कि आपका कितना सेफ जोन है, बाकी मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है कि सेफ जोन कितना है। देखिए अगर आप जो है पैंसठ प्लस से स्कोर किए हैं तो आप सेफ जोन में हैं, मिल सकता है, उम्मीद नहीं छोड़ना है, समझ गए ना। अब कंफर्म मैं नहीं बोल सकता हूँ, कंफर्म जो है बोलना चाहूंगा तो मैं बता दूं उन बच्चों को मैं बताना चाहूंगा जिनका जो है पचहत्तर प्लस स्कोर है ना, उनको कंफर्म मिल जाएगा, क्लियर है ना, उनको कंफर्म मिल जाएगा। सत्तर प्लस भी है ना उनको भी मिल जाएगा, लेकिन सत्तर से नीचे वाले को मैं नहीं बोल सकता कंफर्म, लेकिन पचहत्तर से ऊपर वाले को कंफर्म बोलूंगा, सत्तर से ऊपर वाले को भी कंफर्म बोलूंगा कि उनको सरकारी कॉलेज मिल जाएंगे, समझ गए ना। लेकिन यहाँ समझिएगा, मैंने आपको यहाँ पर फर्स्ट लिस्ट का बताया है, मैंने यहाँ पर जो है फर्स्ट लिस्ट बता रहा हूं ताकि आपको दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ जनरल वाले बच्चे जो है जो साइंस से होंगे उनका अस्सी प्लस है तो आपका फर्स्ट लिस्ट में ही जो है नाम आपको शो करता हुआ नजर आएगा, समझ गए, फर्स्ट लिस्ट में ही शो करेगा। साथ ही साथ हम जनरल कैटेगरी से बात करते हैं, जो आर्ट्स वाले बच्चे हैं उनका पचहत्तर हुआ तो कंफर्म है कि फर्स्ट लिस्ट में आ जाएगा, और जो उर्दू से होंगे उनका सत्तर, जो उर्दू से होंगे उनका सत्तर, समझ गए। यहां पर बात कर लीजिएगा, हम बात कर ले दूसरा ई डब्ल्यू एस की बात कर ले तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ई डब्ल्यू एस वाले जो बंदे होंगे उनका जो है पचहत्तर प्लस स्कोर है तो कंफर्म है कि उनका साइंस में आ जाएगा फर्स्ट लिस्ट में, और उर्दू अगर अब वो आर्ट्स से है तो सत्तर प्लस और उर्दू से जो है छियासठ प्लस, समझ गए। तो ये जो है क्या है आपका, ये फर्स्ट लिस्ट का है। बाकी आपका नॉर्मली जो कटअप जाएगा वो मैंने आपके यहाँ पर बता दिया है, ये देख सकते हैं फर्स्ट लिस्ट, सेकंड लिस्ट और थर्ड लिस्ट, समझ गए। तो उम्मीद नहीं छोड़ना है, अगर आपका पैंसठ प्लस है तो उम्मीद नहीं छोड़ना है, साठ प्लस भी है तो चांस मिल सकता है लेकिन कम है थोड़ा, समझ गए। यहां ध्यान दीजिएगा, ये आपका हो गया। जो बच्चे जो है ई बी सी से बिलोंग करते हैं, ई बी सी वाले बच्चे जो होंगे अगर वो साइंस कैटेगरी से हैं तो सत्तर प्लस स्कोर है तो आपको मिल जाएगा, अगर आप जो है आर्ट्स वाले हैं तो अड़सठ प्लस है तो मिल जाएगा, और उर्दू वाले हैं तो आपका पैंसठ प्लस है तो मिल जाएगा। बाकी हम बात कर ले बी सी कैटेगरी का, तो अगर साइंस से है तो आपको पचहत्तर प्लस स्कोर करना होगा तो आपको कंफर्म है कि फर्स्ट लिस्ट में मिल जाएगा, और आप आर्ट्स से हैं तो आपको सत्तर प्लस और उर्दू से जो है पैंसठ प्लस, समझ गए। आगे हम बात कर ले एस सी बच्चों का, तो एस सी कैटेगरी वाले जो बच्चे हैं उनका पैंसठ प्लस साइंस में मांगेगा और आर्ट्स में तिरसठ मांगेगा और उर्दू में आपका अंठावन मांगेगा, और ये आपका अप्रोक्सीमेट है। यहाँ पर आपका एक दो नंबर जो है फर्क देखने को मिलेगा, एक से लेकर पांच नंबर के बीच में आपको फर्क देखने को मिल सकता है, समझ गए। यहाँ पर हम बात कर ले एस सी, जो आपका एस टी है, एस टी कैटेगरी का पैंसठ ही रहेगा और इसका साठ रहेगा आपका आर्ट्स में और उर्दू में आपका पचपन रहेगा। बाकी हम फिजिकल डिसेबल वाले बच्चों की बात कर ले तो इनका जो है आपका साइंस में साठ प्लस रहेगा और आर्ट्स में आपका अंठावन रहेगा और उर्दू में आपका पचपन प्लस रहेगा। ये जो है आपका कटअप है जो कि इस बार रहने वाला है फर्स्ट लिस्ट के लिए। और इसमें मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको पांच नंबर का जो है अंतर देखने को मिल सकता है, समझ गए। पांच नंबर तक जो है, एक से लेकर पांच नंबर के बीच में आपको जो है इस कैटेगरी में और किस जो जाति में जो है अंतर देखने को मिल सकता है। अब आप बोलिएगा सर जनरल का अस्सी कैसे बोल रहे हैं, मैं बाबू आपको बता दूं ये जो है फर्स्ट लिस्ट के लिए मैं बोल रहा हूं, यह जो है फर्स्ट लिस्ट के लिए बोल रहा हूं, बाकी अगर आपको पता करना है कटअप तो कंफर्म कटअप कभी नहीं पता चलेगा, समझ गए। कंफर्म कटअप जो है कभी नहीं पता चलेगा, लेकिन ये आप सभी लोगों के नंबर भेजने का then है जो कि मैं आपको इतना पर लाया हूं, और ये जो है आपका सटीक रहने वाला है। साथ ही साथ एक से पांच नंबर का जो है आपको अंतर देखने को मिल सकता है। और मैं आपको बता दूं कि सर ये कटअप आपने बता दिया फर्स्ट लिस्ट के लिए, तो सेकंड लिस्ट में कितना होगा, तो पांच नंबर कम होता है, थर्ड लिस्ट में भी पांच नंबर कम होता है। यानी कहने का मतलब है, मेरा मोटा मोटी तौर पर समझने का ये मतलब है कि अगर जिन बच्चों का पैंसठ प्लस स्कोर है उनका उम्मीद है कि उनको सरकारी कॉलेज मिलेगा, समझ गए। लेकिन जो फर्स्ट लिस्ट निकलेगा ना वो आपका पचहत्तर प्लस ही निकलेगा। मेरा कहने का मतलब समझ लीजिए, यानी कि जो आपका फर्स्ट लिस्ट निकलेगा, देखिएगा अगर आपका कैटेगरी कटअप की बात कर लेंगे तो आपका जो फर्स्ट राउंड का एडमिशन होगा तो जिन बच्चों का जो है पचहत्तर प्लस स्कोर है उनका जो है कंफर्म है। और दूसरे राउंड की बात कर लेंगे, सेकंड राउंड की बात कर लेंगे तो जिन बच्चों का सत्तर प्लस है उनका कंफर्म है। थर्ड राउंड की बात कर लेंगे, थर्ड राउंड का, तो थर्ड राउंड के लिए जो है आपका पैंसठ प्लस स्कोर होना चाहिए, समझ गए। बाकी बच्चे जिन बच्चों का साठ प्लस स्कोर होगा ना उनको भी जो है आपको हम कह सकते हैं कि चांस आपको मिल सकता है, चांस जो है मिल सकता है, क्लियर है, मिल सकता है। और मैं अपनी उम्मीद से बता रहा हूं, समझ गए। तो ये बातें समझिएगा, ये बातें जो है आप यहां समझिएगा, क्लियर है, क्लियर है मेरी बात। अगर आपके कोई मन में डाउट रह गया होगा तो आप लोग कमेंट कीजिए, कॉल कीजिए, मैसेज कीजिए, आपको जवाब मिलेंगे। और आपको मैं बताना चाहूंगा कि कॉल करेंगे तो थोड़ा रेस्ट कीजिएगा, क्योंकि हम पर्सन अकेले हैं, दिन भर कॉल आते हैं, इतना अटेंड नहीं कर पाऊंगा। एक समय होती है, मैसेज कर दे, सबसे बेस्ट होगा, मैं जवाब दे दूंगा। ओके, तो ये जो है आपका मतलब मिनिमम कटअप यही सब रहने वाला है। फर्स्ट लिस्ट के लिए पचहत्तर प्लस, सेकंड लिस्ट के लिए सत्तर प्लस और थर्ड लिस्ट के लिए पैंसठ प्लस। अब यहाँ पर पांच नंबर का उतार चढ़ाव हो सकता है कैटेगरी वाइज। अब मान लें कि पचहत्तर प्लस जनरल का होगा तो जो बच्चे ई बी सी होंगे या जो बच्चे एस सी एस टी होंगे उनका सत्तर पर आ जाएगा, समझ गए, क्लियर है। एवरेज मैंने आपको बता दिया है और ये जो है आपका रियल होने वाला है, यही आपका फर्स्ट लिस्ट के लिए, समझ गए, क्लियर है। बाकी सेकंड लिस्ट में आपको पांच नंबर का अंतर देखने को मिलेगा, थर्ड लिस्ट में भी आपको पांच नंबर का अंतर देखने को मिलेगा। मोटा मोटी तौर पर हम कहना चाहेंगे, एक लाइन में आपको कहना चाहूंगा, मोटा मोटी तौर पर जिन बच्चों का, समझिएगा, जिन बच्चों का पैंसठ प्लस स्कोर है वह समझिएगा कि सेफ जोन में है, क्लियर है। बस ये बात समझ, होप आशा मतलब कि होप रखे रहिएगा, होप है कि आपको जो है सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। और जिनका साठ प्लस भी है उनको भी जो है चांस बन रहा है, समझ गए, क्लियर है। अब बस इतना ही बताऊंगा, आप सभी लोग अगर डाउट है तो आप लोग पूछ लीजिए, बाकी मैंने अपने स्तर से पूरा प्रयास किया है कि आपको बता सकूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you so much, जय हिंद जय भारत। ओके, आप सभी लोग हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। जो भी सवाल होगा कमेंट कीजिए, आपके सारे कमेंट मैं पढ़ता हूँ रात में, और जो भी सवाल का जवाब देना होगा मैं दूंगा। ओके, धन्यवाद।